दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे कि अगर आप एक सीएससी सेंटर लेना चाह रहे हैं लेकिन सीएससी सेंटर नहीं ले पा रहे हैं और सीएससी से जुड़ी आप पूरा काम करना चाह रहे हैं तो बहुत ही आसान तरीके से csc operator id लेकर आप सीएससी से जुड़ी लगभग सभी काम कर सकते हैं। अब csc operator id लेने के लिए दोस्तों आपके नज़दीकी जो भी सीएससी संचालक है, जो सीएससी सेंटर चलाते हैं, उनसे आप csc operator id ले सकते हैं। क्योंकि दोस्तों एक csc id में लगभग पांच operator id को वो जोड़ सकते हैं, यानी कि पांच लोगों को वो operator बना सकते हैं। और उसके बाद जैसे आपको operator बना देते हैं, उनके बाद आप जो सो सीएससी से जुड़ी जो भी काम होते हैं वो सारा काम आप घर बैठे खुद से ही कर पाएंगे। ये नहीं होगा कि आपको सीएससी संचालक के पास जाना होगा। तो मैं इस वीडियो में आगे आपको स्टेप बाय स्टेप पूरे बारीकी से बताने वाला हूं कि csc operator id कैसे क्रिएट करेंगे, कैसे बनाएंगे। csc operator id create करने का पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं, तो वीडियो को अंत तक देखते रहिए। मेरा नाम है राजकुमार और आपका अपना ही चैनल Raj helps में आपका स्वागत है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट है, पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और इसी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो दोस्तों अगर आप csc operator id create करना चाह रहे हैं, बनाना चाह रहे हैं या फिर आप csc operator id लेना चाह रहे हैं, तो उसके लिए आपको सबसे पहले कोई भी ब्राउजर ओपन कर लेना है। उसको दोस्तों आपको सिंपली गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पे आपको टाइप करना है C S C login. C S C login लिख के इस तरह से सर्च कर देना है और सर्च दोस्तों आपको ये पहले वाले लिंक पे क्लिक कर देना है। इस पर आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। अब इस पर आप जैसे ही क्लिक दोस्तों आप इस तरह से डिजिटल सेवा यानी सीएससी के पोर्टल पे आ जाएंगे। अब आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और यहाँ देखिए आपको लॉगिन बटन देखने को मिलेगा। सिंपल आपको लॉगिन बटन पे इस तरह से क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पे आप जैसे ही क्लिक करें दोस्तों जो भी आपका सीएससी संचालक होगा जिसके माध्यम से आप csc operator id लेना चाहते हैं, उनको जो है यहाँ पे अपना सीएससी का यूजर आईडी एंटर कर लेना है। यहाँ पे उनको पासवर्ड एंटर करना है और यहाँ पे जो भी कैप्चा कोड देखने को मिलेगा हूबहू वैसे ही कैप्चा आपको इस जगह एंटर कर देना है और साइन इन बटन पे क्लिक कर देना है। लॉगिन बटन पे आप जैसे ही क्लिक करें दोस्तों आप इस तरह से सीएससी में लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होने के बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करना है और स्क्रॉल करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक कॉन्टैक्ट का तरह लोगो देखने को मिलेगा, इस पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। अब इस पे आप जैसे ही क्लिक करें दोस्तों यहाँ देखिए आपको टोटल तीन और ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। पहला माय प्रोफाइल, दूसरा operator. तो ये जो दूसरे नंबर में ऑपरेटर्स दिया गया इस पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करें दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं ये सीएससी संचालक ऑलरेडी पहले से ही दो operator को ऐड कर रखे हैं और एक सीएससी संचालक टोटल अपने csc id में पांच operator को ऐड कर सकते हैं। तो नया operator ऐड करने के लिए ये जो कॉन्टैक्ट प्लस लोगो दिया गया इस लोगो पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको इस तरह से स्क्रॉल करते नीचे की तरफ आना है और नीचे की तरफ आने के बाद दूसरे जो व्यक्ति को आप operator id बनाना चाहते हैं उनका आधार नंबर आपको यहाँ पे एंटर कर लेना है। उनका उनके आधार कार्ड पे जैसा भी नाम लिखा है हूबहू वैसे नाम लिख लेना है। यहाँ से उनका डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करना है तो इस पर क्लिक कीजिए। इस पर क्लिक करना दोस्तों यहाँ से पहले आपको ईयर सेलेक्ट कर लेना है, जो भी ईयर में जन्म हुआ है, जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं।
तो उस ईयर पे आपको क्लिक करना है। उनका आपको यहाँ से मंथ सेलेक्ट कर लेना है, उनका जितने तारीख को जन्म है उस डेट पे क्लिक कर देना है। तो इस तरह से आपका यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। उसके बाद यहाँ से आपको अपना जेंडर बताना होगा, मेल है फीमेल है जो भी है आप अपने अनुसार यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिए। उनका दोस्तों यहाँ पे आपको operator का ईमेल आईडी एंटर करना है और यहाँ पे operator का मोबाइल नंबर एंटर करना है। उसके बाद सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है, सेंड ओटीपी पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सेंड ओटीपी पे क्लिक करें तो ईमेल पे और मोबाइल पे दोनों पे ओटीपी जाएगा, वो दोनों ओटीपी को आपको वेरीफाई कर लेना है। और वेरीफाई करने में दोस्तों आपको सिंपली क्या करना है, ये बॉक्स पे आपको इस तरह से क्लिक कर देना है और क्लिक करना दोस्तों आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। अब जैसे आप सबमिट बटन पे क्लिक करें दोस्तों तो आपका सफलतापूर्वक operator id बन जाएगा। और जो व्यक्ति का operator id बनाए हैं उसका जो ईमेल है उसके ईमेल पे operator id नंबर चला जाएगा, तो उस आईडी नंबर की मदद से वो सीएससी में लॉगिन कर पाएंगे। अब दोस्तों आप सबका सवाल हो सकता है कि आएगा सर मुझे एक operator ऐड कर दीजिए, आपके में तीन स्पेस अभी खाली है, यानी तीन operator को ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे आपको क्लियर बताना चाहूँगा कि ये मेरा csc id नहीं है, ये किसी व्यक्ति से मैंने लिया हूँ वीडियो पर्पज़ से। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसान तरीके से csc id में operator id ऐड कर सकते हैं। तो इसके लिए बेस्ट रहेगा कि आपके नज़दीकी जो भी व्यक्ति सीएससी चलाते हैं उनसे आप जाके रिक्वेस्ट करके csc operator id ऐड करवा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कीजिए और आपके मन में कोई सवाल, कोई कंफ्यूजन या कुछ पूछना हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप बेझिझक हमसे पूछ सकते हैं।